नमस्कार दोस्तों, आज का ये वीडियो आप सबके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप किसी से गिफ्ट लेते हैं और वो गिफ्ट जिससे आपने लिया है वो आपका रिलेटिव है, तो अब आपके लिए इनकम में उसको ऐड कर दिया जाएगा, यानी वो जो गिफ्ट है वो आपके लिए टैक्सेबल कर दी जाएगी। एक इंपॉर्टेंट जजमेंट, एक इंपॉर्टेंट डिसीजन आया जिसके तहत गिफ्ट अगर आप रिलेटिव से लेंगे तो भी वो आपके इनकम में ऐड कर दिया जाएगा। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर हम इस जजमेंट के बारे में डिटेल में आपको बताने वाले हैं। इसके साथ साथ किनसे आपको गिफ्ट लेना चाहिए, किनसे आपको गिफ्ट नहीं लेना चाहिए, आप कैश में गिफ्ट लेते हैं उसके लिए क्या लिमिट रखी गई है, अगर आपके बैंक अकाउंट में पैसा आता है, गिफ्ट आता है तो उसके इसमें क्या लिमिट है। यहां पर हम सिर्फ बात कर रहे हैं पैसे के बारे में, यानी मनी के बारे में। अगर आप मनी गिफ्ट लेते हैं तो उसके इसमें क्या-क्या प्रोविजन दिए गए हैं Income Tax एक्ट के अंदर। इसके अलावा अगर आपके पास नोटिस आता है तो उसको आप कैसे प्रूव करेंगे, जिसके बारे में भी डिटेल आपको बताएंगे आज की इस वीडियो के अंदर। और Income Tax फॉर्म के अंदर आपको गिफ्ट इनकम, चाहे वो टैक्सेबल हो या एग्जेम्प्ट हो, कैसे आपको शो करनी है, इसकी भी जानकारी आपको देंगे। आईटीआर 1, 2, 3, 4 के अंदर कैसे आपको गिफ्ट दिखाना है, क्या-क्या चीजों का आपको ध्यान रखना है, अगर आप गिफ्ट लेते हैं किन-किन डॉक्यूमेंट का आपके पास होने चाहिए ताकि आपकी जो गिफ्ट आपको मिल रही है वो आपकी इनकम में ऐड ना हो। आइए जानते हैं आज के इस कंप्लीट वीडियो के अंदर गिफ्ट अगर आपको मिलती है रिलेटिव से, पैसा अगर आपको रिलेटिव से मिल रहा है, गिफ्ट के रूप में मिल रहा है, तो उस केस में इसकी टैक्सेबिलिटी क्या होगी और इसके लिए क्या-क्या प्रोविजन Income Tax के अंदर दिए गए हैं। आज का वीडियो बहुत ही डिटेल होगा और कंप्लीट होगा, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूले। चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर करें, ज्यादा से ज्यादा इसको शेयर जरूर करें। ये वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। दोस्तों आइए स्टार्ट करते हैं अपने आज के वीडियो को और सबसे पहले बात करते हैं लेटेस्ट जजमेंट के बारे में गिफ्ट रिलेटेड। आईटीएटी दिल्ली यानी Income Tax Appellate Tribunal Delhi का यह केस है। केस नंबर है 3740। असेसमेंट ईयर 2005-2006 का यह केस है। सुजीत कुमार जी ने यहां पर इस केस के अंदर अपील करी गई है। इस केस का जो डिसीजन है वो 7 दिसंबर 2023 को यानी लेटेस्ट जजमेंट या डिसीजन ऑर्डर आया है। अब इस केस के अंदर जो एसएससी है यानी सुजीत कुमार जी है, वो एक कोचिंग इंस्टीट्यूशन चलाते हैं, एक प्रॉपर्टीशिप कंसर्न है जिसका नाम है फेम इंस्टीट्यूट, जो हिसार के अंदर है। अब इस कोचिंग इंस्टीट्यूशन के अंदर जो सुजीत जी है उन्होंने अपने फादर इन लॉ से गिफ्ट रिसीव्ड किया है 2.5 लाख रुपए का। ये जो गिफ्ट रिसीव किया है वो उन्होंने अपने बुक्स ऑफ अकाउंट के अंदर इसको टैक्सेबल नहीं किया गया है, क्योंकि रिलेटिव से जो भी गिफ्ट मिलता है वो टैक्सेबल नहीं होता है, चाहे कितने भी अमाउंट का क्यों ना हो। इसको देखते हुए सुजीत जी ने अपनी Income Tax रिटर्न भरते वक्त इसको टैक्सेबल नहीं किया, लेकिन Income Tax ऑफिसर द्वारा इस गिफ्ट के रिगार्डिंग प्रूफ मांगे गए। जो भी डोनर है उसकी आइडेंटिटी मांगी गई, क्रेडिट वर्थनेस मांगा गया और इसके साथ साथ ट्रांजैक्शन जेन्युइन है या नहीं है उसके रिगार्डिंग भी एविडेंस मांगे गए। लेकिन सुजीत जी ने ऐसे कोई भी एविडेंस नहीं दिए, जिस वजह से एओ और ट्रिब्यूनल द्वारा इसका एडिशन कर दिया गया, यानी ये जो गिफ्ट है उनकी इनकम में ऐड कर दिया गया अनएक्सप्लेन कैश क्रेडिट मानकर सेक्शन 68 द्वारा, और इस पर टैक्स भरने को कह दिया गया। ट्रिब्यूनल ने भी यही कहा कि इसके रिगार्डिंग अगर कोई एविडेंस नहीं है तो ये आपकी इनकम मान ली जाएगी। तो एक इंपॉर्टेंट जजमेंट, एक इंपॉर्टेंट डिसीजन इस केस के अंदर दिया है कि अगर आप गिफ्ट रिसीव कर रहे हैं, भले अपने रिलेटिव से क्यों ना कर रहे हो, आपकी इनकम में ऐड कर दिया जाएगा। दोस्तों कई बार लोग ऐसी गलती कर देते हैं, लोगों को पता नहीं होता है कि गिफ्ट आपके लिए एग्जेम्प्ट तो है, यानी आपने सुन लिया किसी से कि रिलेटिव से आप गिफ्ट ले लेंगे तो एग्जेम्प्ट है, वो ये ट्रांजैक्शन कर देते हैं, लेकिन प्रॉपर डॉक्यूमेंट नहीं करते या गिफ्ट डीड नहीं बनवाते या और अदर डॉक्यूमेंट जो अवेलेबल होने चाहिए उनके पास एविडेंस के तौर पर वो नहीं रखते, जिस वजह से उनके इनकम में ये ऐड हो जाती है। तो आपको भी ध्यान रखना है, आप ऐसी गलती ना करें। तो आपको यह जानना होगा कि गिफ्ट किसके लिए एग्जेम्प्ट है, किसके लिए टैक्सेबल है, कब हमारे लिए एग्जेम्प्ट होगी, कब टैक्सेबल होगी, कौन से कौन से रिलेटिव आएंगे गिफ्ट के अंदर जिनसे अगर हम गिफ्ट लेते हैं तो वो एग्जेम्प्ट होगी। इसके अलावा गिफ्ट लेना ही सिर्फ एक काम नहीं है, इसके बाद आपने जो ट्रांजैक्शन किया है उसका प्रूफ, एविडेंस, डॉक्यूमेंट आपके पास होने चाहिए, इसके बारे में भी आपको जानकारी दे देते हैं।
आइए दोस्तों
अब बात करते हैं Income Tax Act के अंदर section 56 sub section 2 sub section X के अंदर दिया गया है कि अगर आप किसी से पैसा लेते हैं, बदले में आप कोई भी पैसा या कुछ भी नहीं दे रहे हैं, तो उस केस में उस पैसे को गिफ्ट माना जाएगा। और ये गिफ्ट यानी ये जो पैसा आपने लिया है वो पचास हजार से अगर ज्यादा होगा तो आपके लिए टैक्सेबल हो जाएगा। मान के चलिए आपने अपने फ्रेंड से तीस हजार रुपए लिए हैं तो ये तीस हजार आपके लिए टैक्सेबल नहीं होंगे, लेकिन अगर आपने फ्रेंड से आपने सत्तर हजार रुपए लिए तो पूरे के पूरे सत्तर हजार रुपए जो है वो टैक्सेबल कर दिए जाएंगे। दोस्तों इसके कुछ एक्सेप्शन भी रखे हैं, जैसे कि अगर आप रिलेटिव से लेते हैं तो उस केस में भले ही पचास हजार से ज्यादा क्यों ना ले, आपके लिए टैक्सेबिलिटी नहीं आएगी। अगर आपकी मैरिज हो रही है, ओकेशन ऑफ मैरिज पर आपको पैसा दिया जा रहा है, तो उस केस में भी पचास हजार से ज्यादा भी होगा तो भी टैक्सेबल नहीं होगा। इसके अलावा अगर विल हो गई, इनहेरिटेंस के अंदर मिल रहा है आपको, तो उस केस में भी आपके लिए टैक्सेबिलिटी नहीं आएगी, अगर पचास हजार से ज्यादा भी पैसा आपको क्यों ना मिल रहा हो। इसके अलावा भी बहुत सारी ऐसी कंडीशन है। हमारा मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट है रिलेटिव। अब हमें यह जानना है कि कौन से रिलेटिव से हम पैसा ले सकते हैं और कौन से ऐसे रिलेटिव है यानी नॉन रिलेटिव की डेफिनेशन में आएंगे। सबसे पहले बात करते हैं रिलेटिव के बारे में। तो रिलेटिव कौन-कौन होंगे? अगर इंडिविजुअल की बात करें, यानी समझ लीजिए मेरी बात करते हैं, तो मैं अपनी पत्नी से गिफ्ट ले सकता हूं, यानी पैसा जो है वो ले सकता हूं, पचास हजार से ज्यादा भी ले सकता हूं, जिस पर मुझे एक रुपया भी टैक्स नहीं लगेगा। इसके अलावा और कौन से कौन से रिलेटिव हो सकते हैं? मेरी वाइफ हो सकती है, मेरे ब्रदर सिस्टर हो सकते हैं।
और मेरे जो पेरेंट्स हैं उनसे भी मैं ले सकता हूं, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। मेरी जो वाइफ है उसके ब्रदर सिस्टर उनके पेरेंट्स भी होंगे, उनकी भी कोई दिक्कत नहीं है, उनसे भी मैं गिफ्ट ले सकता हूं। उस केस में भी पचास हजार से ज्यादा होगा तो भी टैक्सेबिलिटी नहीं आएगी, वो भी रिलेटिव के डेफिनेशन में आएंगे। इनके अलावा मेरे ऊपर की जो तीन पीढ़ियां हैं, यानी मेरे पेरेंट्स हो गए, उनके पेरेंट्स हो गए, ग्रैंड पेरेंट्स है यानी और ग्रेट ग्रैंड पेरेंट्स है, इनसे भी अगर मैं लेता हूं, यानी मैं अपने माता पिता से लेता हूं, अपने दादा दादी से लेता हूं, अपने पर दादा दादी से भी अगर पैसा लेता हूं, गिफ्ट में अगर मुझे मिल रहा है तो वो टैक्सेबल नहीं होगा। और अगर मैं अपने बच्चों से लेता हूं, अगर मेरा कोई बेटा है बेटी है, उससे अगर मैं पैसा लेता हूं, गिफ्ट लेता हूं, तो उस केस में भी जो मनी मैंने लिया है वो टैक्सेबल नहीं होगा। अगर मेरे बच्चों के भी बच्चे हैं, उनके भी बच्चे हैं, यानी पोता है पर पोता है, उनसे भी अगर मिल रहा है तो भी टैक्सेबिलिटी नहीं आएगी, वो भी रिलेटिव के डेफिनेशन में कवर होते हैं। इसके अलावा जो मेरे वाइफ है उसके जो पेरेंट्स है उसके भी दादा दादी या उसके भी पर दादा दादी से मैं ले सकता हूं। या फिर मैं जो मेरे जो पेरेंट्स है उनके ब्रदर सिस्टर है, यानी मेरे काका काकी, मेरा फुआ फुई, मेरे मामा मामी, इनसे भी मैं पैसा ले सकता हूं, ये भी सब रिलेटिव के डेफिनेशन में कवर होते हैं। इसके अलावा इन सबकी जो स्पाउस है वो भी कवर होती है, यानी अगर मेरे जो ब्रदर सिस्टर है उनकी स्पाउस है वो भी कवर हो जाती है, मेरी वाइफ के जो ब्रदर सिस्टर है उनकी स्पाउस है वो भी कवर हो जाएगी, मेरे पेरेंट्स के ब्रदर सिस्टर है उनकी स्पाउस जो है वो भी कवर होगी। अगर मेरा बेटा है या मेरी बेटी है उनके स्पाउस है, मेरे बेटे की बहू है वो भी कवर करती है, और मेरी बेटी का जो जवाई है वो भी कवर कर जाएगा। तो ये सभी रिलेटिव के डेफिनेशन में आते हैं और इनसे अगर आप पचास हजार से ज्यादा का मनी लेते हैं तो वो गिफ्ट अगर है तो उस केस में टैक्सेबिलिटी नहीं आएगी।
हमने रिलेटिव की तो बात कर ली, लेकिन अब जानते हैं कौन होंगे आपके नॉन रिलेटिव जिनसे अगर आप पचास हजार रुपये से ज़्यादा का पैसा लेते हैं, मनी लेते हैं, तो आपके लिए टैक्सेबिलिटी आ सकती है। तो नॉन रिलेटिव के अंदर आपके फ्रेंड्स आ जाते हैं। अगर आपके ब्रदर सिस्टर है, जो मैंने आपको बताए थे कि आपके ब्रदर सिस्टर रिलेटिव में आते हैं लेकिन उनके जो बच्चे हैं वो नॉन रिलेटिव में आ जाते हैं। इसके अलावा आपके पेरेंट्स के जो ब्रदर सिस्टर है उनके बच्चे हैं वो भी नॉन रिलेटिव में आ जाते हैं। आपकी वाइफ के ब्रदर सिस्टर के जो बच्चे हैं वो भी नॉन रिलेटिव में आ जाते हैं। तो ये सभी चीज लोग जो है वो आपके नॉन रिलेटिव में आ जाएंगे। जो भी रिलेटिव का डेफिनेशन हमने आपको बताया था, इसके अलावा जितने भी होंगे वो आपके नॉन रिलेटिव माने जाएंगे, जिससे अगर आप पचास हजार से ज्यादा का पैसा लेते हैं, मनी लेते हैं, तो आपके लिए टैक्सेबल हो जाएगा। बात करते हैं Income Tax रिटर्न फॉर्म के अंदर अगर आपकी जो गिफ्ट है टैक्सेबल है या फिर एग्जेम्प्ट है तो वो कहां आपको दिखानी है। I T R one, two, three या फोर अगर आप भरते हैं तो उस केस में गिफ्ट ऑफ टैक्सेबिलिटी या एग्जेम्प्ट गिफ्ट आपको कौन से कॉलम में दिखानी है। सबसे पहले बात करते हैं टैक्सेबिलिटी के बारे में। तो टैक्सेबिलिटी आपकी कब आएगी? जब आप नॉन रिलेटिव से पैसा लेंगे, पचास हजार से ज्यादा है तो उस केस में आपके लिए टैक्सेबल हो जाएगा। तो आप I T R to और I T R three के अंदर स्पेसिफिकली दिया गया है इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज यानी शेड्यूल ओ एस, इसके अंदर पॉइंट जो दिया गया वो 56 टू एक्स सेक्शन दिया गया, जिसके अंदर आपको पैसा जो भी आपने रिसीव किया है, any sum of received money without consideration column दिया गया, वहां पर आप जो है टैक्सेबिलिटी अपनी दिखा सकते हैं, जहां पर पचास हजार से ज्यादा का आपका अमाउंट है। लेकिन I T R one और I T R four की अगर बात करें तो उस केस में आपके लिए अदर इनकम जो है वो दी गई है, वहां पर स्पेसिफिकली कोई भी सेक्शन नहीं दिया जाएगा, तो आप अदर इनकम के अंदर गिफ्ट करके दिखा सकते हैं। अब बात करते हैं एग्जेम्प्ट। अगर आपकी गिफ्ट एग्जेम्प्ट है, रिलेटिव से आपको पैसा मिला है, तो उस केस में पचास हजार से ज्यादा क्यों ना मिला हो, मान के चलिए आपको बीस लाख रुपया एसबीआई बैंक से आपको जो है गिफ्ट आपके फादर के थ्रू आपको मिला है, ये आपके लिए एग्जेम्प्ट है। अब I T R one हो, I T R to हो या I T R three, I T R four, exempt income आपको दिखानी है, वो एग्जेम्प्ट इनकम के कॉलम में दिखानी है, यानी शेड्यूल ई आई के अंदर दिखानी है, जहां पर आप एनी अदर एग्जेम्प्ट इनकम के अंदर आप जो है एग्जेम्प्ट इनकम अपनी लिख देंगे। आपको यह लिखना है कि 20 लाख आपने रिसीव किया है फलाना बैंक से, जो भी बैंक ऑफ बड़ौदा है या एसबीआई बैंक से मैंने रिसीव किया है अपने फादर के अकाउंट से, अपने फादर द्वारा जो है मुझे ये 20 लाख रुपए भेजे गए हैं और 20 लाख का अमाउंट आपको डाल देना है एनी अदर एग्जेम्प्ट इनकम के अंदर। इसके थ्रू जो है आप अपनी आईटीआर जो है वो फाइल कर सकते हैं। इसके साथ आपका जो ग्रॉस टोटल इनकम है वो नील निकल के आएगी। आप 20 लाख रुपए अपनी एग्जेम्प्ट इनकम दिखा देंगे। ध्यान रखिएगा, अगर आप एग्जेम्प्ट इनकम नहीं दिखाते हैं तो उस केस में आप पर 131 का नोटिस आ सकता है, कंसीलमेंट ऑफ इनकम का जो है पेनल्टी भी आप पर लगाई जा सकती है। तो कभी भी अपनी जो भी इनकम हो, चाहे वो टैक्सेबल हो या एग्जेम्प्ट इनकम हो, आपको अपनी आईटीआर फॉर्म में जरूर दिखाएं, अदरवाइज आपको पेनल्टी आ सकती है फॉर कंसीलमेंट ऑफ इनकम की। तो टैक्सेबिलिटी भी आपको आईटीआर में दिखाने का ऑप्शन दिया गया है इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज के अंदर। अगर आपकी एग्जेम्प्ट इनकम है तो उस केस में शेड्यूल ई आई यानी एग्जेम्प्ट इनकम के अंदर आप दिखा सकते हैं, एनी अदर इनकम के अंदर दिखा सकते हैं अगर स्पेसिफिकली गिफ्ट का ऑप्शन नहीं दिया गया है।
आइए
बात करते हैं कितना गिफ्ट आप ले सकते हैं Income Tax पर्पस के हिसाब से, यानी Income Tax के अंदर क्या लिमिट दी गई है गिफ्ट रिलेटेड। सबसे पहले बात करते हैं रिलेटिव के लिए। तो रिलेटिव जो है वो पचास हजार से ज्यादा कितना भी जो है गिफ्ट ले सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा आप ऑनलाइन मोड में कितना भी गिफ्ट ले सकते हैं, चाहे दस लाख ले, बीस लाख ले, पचास लाख ले। लेकिन अगर कैश की बात करें, कैश गिफ्ट आप लेते हैं, कैश पैसा अगर आप लेते हैं, अपने फादर से लेते हैं, मदर से लेते हैं, जो भी आपके रिलेटिव है उनसे लेते हैं, तो दो लाख रुपए से ज्यादा पर डे में आप नहीं ले सकते। सेक्शन 269 एसटी के अंदर दो लाख रुपए की लिमिट दी गई है। आप हर दिन एक आदमी से सिर्फ दो लाख रुपए तक ले सकते हो, उससे ज्यादा नहीं ले सकते। अगर उससे ज्यादा आप लेंगे तो उस केस में आपको 100% पेनल्टी लग जाएगी। मान के चलिए आपने पांच लाख रुपए गिफ्ट लिए कैश में अपने फादर से, तो ये पांच लाख की पूरी पेनल्टी जो है 100% आपको देनी होगी सरकार को। तो इससे आप कैश में गिफ्ट लेना अवॉइड करें।
अगर आप टुकड़े टुकड़े करके यानी पूरे साल के अंदर 50 लाख दो दो लाख रुपए करके करते हैं तो चलेगा, लेकिन दो लाख से अंदर होना चाहिए, दो लाख या उससे ज्यादा नहीं होना चाहिए। लेकिन कई बार ऐसा होता है कैश गिफ्ट लेना जो है वो प्रूव करना आसान नहीं होता है। इसके लिए आपको गिफ्ट डीड की जरूरत पड़ती है और भी बहुत सारे डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ती है। कैश पैसा क्योंकि आपके पास आया है और आप अपने अकाउंट में डालेंगे तो इसको प्रूव करना बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो जाता है कई बार, जिस वजह से कैश गिफ्ट जो है वो अवॉइड करने के लिए कहा गया है। अगर आपकी वेडिंग सेरेमनी है यानी आपकी मैरिज है, उसमें भी आप दो लाख रुपए से ज्यादा का कैश गिफ्ट नहीं ले सकते। अगर आप ऑनलाइन मोड से करते हैं, चाहे आप चेक से लेते हैं, आपने आरटीजीएस, एनईएफटी या कोई अदर ऑनलाइन मोड से अगर पैसा लिया है तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, उसमें कोई लिमिट नहीं है। लेकिन कैश की बात करें तो दो लाख रुपए से ज्यादा नहीं कर सकते। नॉन रिलेटिव की बात करें तो पचास हजार से ज्यादा अगर होगा तो टैक्सेबल हो जाएगा, लेकिन उस केस में भी वहां पर कैश में दो लाख रुपए से ज्यादा नहीं कर सकते। तो ध्यान रखिएगा, अगर दो लाख से ज्यादा आप करेंगे तो उस केस में हंड्रेड परसेंट की आपको पेनल्टी लग जाएगी। आइए अब बात करते हैं, अगर Income Tax डिपार्टमेंट द्वारा आपको कोई नोटिस आती है तो कैसे आपको प्रूव करना है जो भी गिफ्ट आपको रिलेटिव से मिली है। हमने आपको एक केस बताया था सुजीत कुमार जी का, जिसके अंदर उन्होंने रिलेटिव से गिफ्ट लिया था, लेकिन एओ ने जो है डिसअलाउ कर दिया था, पूरी उनकी इनकम के अंदर जो गिफ्ट थी वो ऐड कर दी थी, यानी एडिशन कर दिया गया था। लेकिन आपका यह एडिशन ना हो, जो भी गिफ्ट आपको मिल रही है तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, आप एक प्रॉपर गिफ्ट डीड बना सकते हैं। दोस्तों Income Tax लॉ के अंदर गिफ्ट डीड बनाना मैंडेटरी नहीं है, लेकिन आप गिफ्ट डीड बना सकते हैं अगर आप कैश में यानी मनी पैसा अगर आप ले रहे हैं तो उसकी गिफ्ट डीड जरूर बनाएं, चाहे आप कैश में ले रहे हो या फिर आप बैंकिंग मोड से क्यों ना ले रहे हो। आप चाहे तो इसको स्टैंपिंग भी करवा सकते हैं, ओथ भी इसका रिटर्न में आप ले सकते हैं। इसके साथ साथ आप चाहें तो गिफ्ट डीड को रजिस्ट्रेशन भी करवा सकते हैं। आप किसी भी एडवोकेट या फिर किसी भी कंसल्टेंट के पास जाकर प्रॉपर एक पेपर लेकर जिसके अंदर जितना भी अमाउंट आपको गिफ्ट में मिला है, आपको अगर सिंगल अमाउंट मिला है तो वो भी आप अपने गिफ्ट के अंदर लिखवा सकते हैं, या फिर अगर आपने टुकड़े टुकड़ों में अमाउंट लिया है तो प्रॉपर सभी जो अमाउंट है किस किस डेट को लिया है वो भी आप गिफ्ट डीड में करवा सकते हैं। तो एडवोकेट द्वारा या कंसल्टेंट द्वारा आप अपनी प्रॉपर गिफ्ट डीड बनवाएं जिसके अंदर आप सभी डिटेल लिखवा दें, जो भी डोनर है या डोनी है उसका नाम आ जाएगा, कितना गिफ्ट अमाउंट आपको मिल रहा है उतना अमाउंट आ जाएगा, कौन सी बैंक से मिल रहा है, क्या चेक के थ्रू मिल रहा है, एनईएफटी के थ्रू मिला है, आरटीजीएस के थ्रू मिल रहा है, तो ये सारी डिटेल उस गिफ्ट डीड के अंदर आ जाएगी। इसके साथ साथ सोर्स बहुत इंपॉर्टेंट है, जो भी डोनर, जो भी पैसा आपको मिल रहा है गिफ्ट के थ्रू आपको मिल रहा है, जो भी रिलेटिव आपको दे रहा है उसका सोर्स इंपॉर्टेंट है। ऐसा ना हो उसका सोर्स जो है जेन्युइन ना हो, जिस वजह से आप पर जो है पेनल्टी आ सकती है। तो ध्यान रखिएगा, सोर्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
जो भी डोनर है, हो सकता है उसको पेंशन इनकम मिलती हो तो पेंशन इनकम से जो है आपको गिफ्ट करिए, या वो सैलरी इनकम मिलती हो वहां से आपको गिफ्ट किया गया है, अगर कोई शेयर मार्केट की इनकम है वहां से आपको गिफ्ट किया गया है। तो ध्यान रखिएगा जो डोनर है उसका सोर्स होना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ऐसा ना हो कि आपके जो फादर है, जो आपके पास कैश पड़ा हुआ था, आपने अपने फादर को कैश भेज दिया और आपके फादर ने आपके अकाउंट में जो है पैसा जमा कर दिया। Income Tax डिपार्टमेंट द्वारा आपका जो डोनर है उसकी प्रॉपर सोर्स देखा जाता है। तो ध्यान रखिएगा सोर्स होना डोनर का बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद आप और भी कंडीशन जो है गिफ्ट डीड के अंदर डाल सकते हैं, जैसे कि जो भी टाइटल, जो भी गिफ्ट आपको मिला है वो वापस आपसे नहीं ली जाएगी, अनकंडीशनल मिला है, विदाउट कोई कंडीशन के आपको दिया गया है। दोस्तों गिफ्ट डीड के साथ आप एनओसी भी ले सकते हैं, आप जो डोनर है उससे एनओसी भी ले सकते हैं, या फिर अगर आपके फादर द्वारा आपको गिफ्ट मिल रही है तो आपके ब्रदर सिस्टर से एनओसी ले सकते हैं, ताकि उन्हें कोई दिक्कत ना हो इस गिफ्ट से, तो उसके लिए भी आप एनओसी करवा सकते हैं। इसके अलावा ध्यान रखिएगा जो गिफ्ट आप लेते हैं डायरेक्टली अपने ही अकाउंट में करवाएं, किसी थर्ड पार्टी के अकाउंट में ना करवाएं। इससे यह होगा कि फ्यूचर में अगर आपके जो फादर है, आपने कोई मकान लेना था जिसके लिए जो पैसा है आपके फादर ने थर्ड पार्टी के अकाउंट में डाल दिया, आपके अकाउंट में गिफ्ट नहीं दिया है, इस वजह से अगर आपके फादर की डेथ हो जाती है या आपके मदर की डेथ हो जाती है तो उसके बाद जो भी पैसा है जिससे आपने प्रॉपर्टी खरीदी है तो आपके भाई और आपकी बहन जो है वो इस पर इश्यू उठा सकते हैं। और एक केस भी था जिसके अंदर ये इश्यू हुआ था, जिस वजह से जो प्रॉपर्टी है जिसने केस किया था उसको 50% उसमें हिस्सा दिया गया, क्योंकि उसने कोर्ट के अंदर यह कहा कि जो पैसा दिया गया है वो उसके फादर की मर्जी से नहीं दिया गया है, उसमें उसका भी हक है। इस वजह से जो पैसा जो है वो ब्रदर को भी दिया गया था। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा कभी भी थर्ड पार्टी के अकाउंट में गिफ्ट ना करवाएं, अपने अकाउंट में डायरेक्टली करवाएं। इसके अलावा गिफ्ट डीड प्रॉपर स्टैम्प करवाएं, एडवोकेट द्वारा करवाएं, तो उस केस में आपकी एक प्रॉपर डॉक्यूमेंट हो जाता है। अगर कोई सैलरी पर्सन तो उसकी सैलरी स्लिप डॉक्यूमेंट होती है, फॉर्म 16 डॉक्यूमेंट होता है। वैसे ही अगर आप गिफ्ट करवाते हैं तो उसके लिए एक डॉक्यूमेंट जरूरी है, तो गिफ्ट डीड आप करवा सकते हैं, मैंडेटरी नहीं है। गिफ्ट डीड के अलावा आप बैंक स्टेटमेंट अपने पास रख सकते हैं जहां पर आपकी एंट्री हुई है, चेक रख सकते हैं जिसके थ्रू आपका जो है पैसा आपको दिया गया है। तो ये सारे डॉक्यूमेंट जो अपने पास आप रख सकते हैं, ये प्रूव करने के लिए जो भी गिफ्ट आपको मिली है वो जेन्युइन है और उसकी जो सोर्स है वो प्रॉपर आप प्रूव कर पाए। आज के इस वीडियो के अंदर हमने आपको डिटेल जानकारी दी कि अगर आप गिफ्ट लेते हैं रिलेटिव से तो भी आपका डिसअलाउ किया जा सकता है, एडिशन किया जा सकता है। अगर आपके पास कोई प्रॉपर एविडेंस नहीं है, आपके पास प्रूफ नहीं है, जो गिफ्ट आपको मिली है वो आपके रिलेटिव से मिली है, तो उस केस में आपको टैक्सेबिलिटी आ सकती है। तो ध्यान रखिएगा, proper document, proper gift deed बनाएं ताकि आपको कोई भी आगे फ्यूचर में दिक्कत ना है। अपने Income Tax रिटर्न में जरूर दिखाएं, क्योंकि अगर Income Tax रिटर्न में आप नहीं दिखाएंगे तो इसको कंसीलमेंट ऑफ इनकम माना जाएगा, आप पर पेनल्टी लगाई जाएगी। तो ध्यान रखिएगा, गिफ्ट रिलेटेड ये इंपॉर्टेंट जानकारी अगर आपको पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। आज का वीडियो यहीं खत्म करते हैं, धन्यवाद।